Welcome to ABC Campus. आज हम Contract Act 1872 में सेक्शन 75 डिस्कस करेंगे, जिसका टाइटल है partly, party rightfully rescinding contract entitled to compensation. तो कॉन्सेप्ट ये है कि अगर कोई पार्टी राइटफुली किसी कॉन्ट्रैक्ट को रिसेंड करती है, फॉर एग्जांपल दूसरी पार्टी ने उसकी परफॉर्मेंस एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया जो कि प्रॉपर अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस थी, या दूसरी पार्टी ने जो है वो अपनी तरफ से प्रॉमिस को पूरा परफॉर्म करने से इनकार कर दिया, या रेसिप्रोकल प्रोमिसेस के अंदर दूसरी पार्टी सिमल्टेनियस प्रोमिसेस परफॉर्म होने थे और दूसरी पार्टी रेडी टू परफॉर्म नहीं थी, तो आपको भी परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं थी, आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकते हैं। तो जब राइटली यानी जो राइटफुली आपने कॉन्ट्रैक्ट को रिसेंड किया, कैंसिल किया, तो आप कंपनसेशन क्लेम कर सकते हैं फॉर एनी डैमेजेस जो आपको कॉन्ट्रैक्ट के पूरे ना होने की वजह से हुए हों। तो ये वैसे तो बड़ा लॉजिकल सा और सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत सारे सिनेरियो के अंदर अप्लाई हो सकता है जहां पर आप एक कॉन्ट्रैक्ट को लॉफुली रिसेंड कर रहे हैं, कैंसिल कर रहे हैं, तो कॉन्ट्रैक्ट के पूरा ना होने की वजह से, दूसरी पार्टी के प्रॉब्लम करने की वजह से आपको जो नुकसान हुआ है वो आप उससे क्लेम कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं इसमें। Asifa singers contracts with Behzad the manager of theatre to sing at his theatre for 2 nights in every week during the next 2 months, and Behzad engages to pay her rupees 100,000 for each night's performance. On the sixth night, Asifa willfully absent herself. यानी अब एक वीक में 7 दिन होते हैं और 6 डेज जो हैं वो विलफुली एब्सेंट कर लिया, तो यानी एक वीक में 2 दिन तो नहीं हो सकेंगे। Herself from the theatre and Behzad in consequence rescind the contract. तो बेहजाद ने जो कॉन्ट्रैक्ट रिसेंड किया है, कैंसिल किया है, वो लॉफुली किया है, क्योंकि सेक्शन 39 अलाउ करता है कि अगर दूसरा पार्टी कॉन्ट्रैक्ट को पूरा परफॉर्म ना करे तो प्रॉमिसी कॉन्ट्रैक्ट को रिसेंड या कैंसिल कर सकते हैं। तो बेहजाद इस सिचुएशन में उनसे कंपनसेशन क्लेम कर सकते हैं। उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट को जो पूरा नहीं किया, जो सिंगिंग की परफॉर्मेंस नहीं दी और उसकी वजह से उनको नुकसान हुआ है, वो उस नुकसान की कंपनसेशन क्लेम कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा रूल था, एक छोटी दो लाइंस का तो रूल है और हमने एक छोटी सी एग्जांपल के साथ भी इसको डिस्कस कर लिया। That's all for today, have a good day.